मेरे सर्किल में कुछ लोग सरकारी नौकरी करते हैं और कुछ रिलेटिव भी government job कर रहे हैं। अब वो लोग जब बैंक में जाते हैं लोन लेने के लिए तो बैंक मैनेजर खुशी खुशी लोन को अप्रूव कर देते हैं। लेकिन यहीं पे कुछ लोगों से मैंने बात किया, उन्होंने यही बताया, यार बैंक वाले मुझे परेशान करते हैं, मुझे लोन नहीं देते, मुझे लोन की बहुत ज़रूरत है, मेरा काम रुका हुआ है। ऐसा क्या रीजन है कि बैंक वाले जो है सरकारी नौकरी वाले को तुरंत लोन अप्रूव कर देते हैं? क्या कोई ऊपर से रूल्स बना हुआ है? क्या कोई ऐसा रेगुलेशन बना हुआ है जिसमें बैंक मैनेजर को ये पावर दिया है कि सरकारी नौकरी वाले को तुरंत अप्रूव कर दिया जाए, या जानबूझ के बदमाशी करता है बैंक मैनेजर या मनमानी करता है? अगर ये आप समझ गए तो इसके बाद जो आप भले ही प्राइवेट सेक्टर में क्यों ना हो, आपको भी लोन अप्रूव होगा और लोन मिलेगा और मैनेजर खुशी खुशी आपका लोन सैंक्शन भी कर देगा। लेकिन सबसे पहले समझते हैं कि ये बैंक जो है ये किस लिए एस्टेब्लिश किया गया था और ये जो इंस्टीट्यूशन है या जो कंपनी है एनबीएफसी, एनबीएफसी मतलब जैसे कि बजाज फिनसर्व टाइप का सुनते हैं ना, नॉन बैंकिंग वाले, तो ये सब कंपनियां। तो आखिर ये सब का पर्पस और मोटो क्या होता है? इसका सिंपल एक ही मकसद है, पैसे से पैसे कमाना। मतलब इनके पास फंड है, इस फंड को कर्ज देते हैं और उससे ब्याज वसूलते हैं और मूलधन के साथ जो है फिर दूसरे को ब्याज देते हैं। इस तरह से इनका बिजनेस चलता है। मतलब क्या, जितना ज्यादा लोन सैंक्शन होगा उतना ज्यादा ब्याज आएगा और उतना ज्यादा कंपनी बहुत ज्यादा ग्रोथ में जाएगा। आपको मालूम है, अगर केस स्टडी जानते होंगे बजाज फिनसर्व का, तो कितना ज्यादा इसका ग्रोथ मिला ये आप सबको मालूम है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे हर जगह जो है ईएमआई पे जो है बजाज वाले लोन देना शुरू कर दिए थे और सुनना भी बहुत आसानी से शुरू कर दिए थे, इनका पैसा प्रॉफिट बढ़ना शुरू हो गया था। तो ये सब जो है लोन भी दो तीन टाइप का होता है, जिसमें सिक्योर और अनसिक्योर होता है। अब जब सिक्योर लोन देते हैं तो इनको पता है कि इनका ब्याज और मूलधन बड़ा आसानी से रिकवर हो जाएगा, लेकिन अनसिक्योर में हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। और आपको मालूम है Personal Loan की बात करते हैं तो ये अनसिक्योर में आता है, लेकिन यहीं पे कोई सरकारी नौकरी करने वाला जाता है Personal Loan लेने तो बैंक मैनेजर तुरंत में अप्रूव कर देता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है ये अनसिक्योर में secure loan हो जाता है। तो कैसे हो जाता है? जबकि आप प्राइवेट सेक्टर में भले आपका खुद का बिजनेस हो, चाहे आप प्राइवेट नौकरी कर रहे हो, आपको देने से पहले बैंक मैनेजर पांच बार दस बार सोचेगा कि यार दे या ना दे। लेकिन government employee को तो ऐसा नहीं है। उसका रीजन ये है कि अपने इंडिया में मालूम है कि अगर कोई सरकारी नौकरी कर रहा है तो 99% चांस है कि वो कभी भी जो है नौकरी नहीं उसका छूटने वाला है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में ये कोई गारंटी नहीं है कि अगले महीने नौकरी से निकाल दिया जाएगा या ये रिजाइन मार देगा या बिजनेस जो है जिसका है चलेगा या नहीं चलेगा, इसकी तो कोई गारंटी नहीं ना, कोई फुल प्रूफ तो नहीं मिल रहा है ना। अब ये बैंक और मैनेजर जो अप्रूव करते हैं, जिनके पास पावर होता है, इनके ऊपर प्रेशर होता है कि आपको जो लोन देना है वो लोन ज्यादा से ज्यादा रिकवर होने वाला होना चाहिए, नहीं तो ऐसा रहता तो सबको लोन दे दिया जाता, सब लोग जाते कर, सब परेशान है कि मुझे पैसा, तो पैसा किसको प्यारा नहीं लगता, कुछ लोग देते हैं ब्याज, कुछ लोग नहीं देते हैं। अब जब सरकारी नौकरी लगता है तो इनका सैलरी हर महीने तो आएगा आएगा, है ना, इतना तो कंफर्म रहता है। और जब सैलरी आएगा तो सैलरी के आधार पे लोन जो है अप्रूव मिलता है कि कितना लिमिट है लोन का, वो सैलरी के आधार पे होता है कि हाँ आपका ये सैलरी है और इतना ही आपको लोन अप्रूव किया जा सकता है, इसका लिमिट इतना है।
अब जब बैंक मैनेजर को ये कंफर्मेशन हो जाता है कि सरकारी नौकरी मतलब हर महीने पैसे आना, हर महीने पैसे आना, तो ये जो ईएमआई होता है, किस्त होता है, इसको लिंक कर दिया जाता है उनके सैलरी अकाउंट से, government job जो करते हैं उनके सैलरी अकाउंट से। जैसे ही महीने का पैसा आया उसमें से डिडक्ट हो गया किस्त। अब कुछ सरकारी नौकरी कर, जो करते हैं वो थोड़ा सा चालाक भी होते हैं, वो क्या करते हैं, जैसे ही पैसा आया उस पैसे को निकाल लेते हैं और कभी-कभी किस्त नहीं भरते हैं। तो इसका भी सॉल्यूशन बैंक वाले ने बहुत बढ़िया निकाला। जितना का किस्त बाकी रहता है, पैसा आया नहीं, झट से उसको होल्ड कर देते हैं। जैसे ही होल्ड कर दिए, जो नौकरी कर रहे हैं उनके अकाउंट में पैसा तो दिखाएगा, अमाउंट तो दिखाएगा, लेकिन उस पैसे को निकाल नहीं सकते हैं, विड्रॉल नहीं कर सकते, किसी को सेंड नहीं कर सकते तब तक जब तक कि किस्त का समय आएगा, वो किस्त का पैसा कट जाएगा और इसके बाद फिर होल्ड खत्म हो जाएगा, फिर उसमें से ट्रांजेक्शन किया जा सकता है। तो ये कहानी है जिस कारण से बैंक वाले या एनबीएफसी सरकारी नौकरी वाले को तुरंत लोन देते हैं। अब आप सोचते होंगे यार फिर मैं प्राइवेट वाले, मैं बिजनेस करने वाले, मुझे क्या होगा, मेरा क्या होगा, क्या लोन नहीं मिलेगा? देखिए सिंपल सी बात है, जिस दिन आप प्रूफ कर दिए बैंक का जो लोन अप्रूव करते हैं उस स्टाफ को या मैनेजर को कि आप जो लोन ले रहे हैं उसका पुख्ता प्रूफ है कि आप जो है मूलधन और ब्याज के साथ रिटर्न करेंगे, तो उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। कहने का मतलब समझ लीजिए, अनसिक्योर लोन पे बैंक मैनेजर बार बार सोचता है कि दे या ना दे, लेकिन जो secure लोन होता है उस पर उसको ज्यादा सोचना भी नहीं है। एक बात मैं आपको बता देता हूं, secure लोन पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है और अनसिक्योर लोन पे रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बहुत ज्यादा होता है। लेकिन फिर आप सोचते होंगे कि सरकारी नौकरी करने वाले लोग तो बहुत कम है। आप अपने तरफ थोड़ा सा घुमाइए नजर, नौकरी करने वाले बहुत कम मिलेंगे, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में नौकरी करने वाले और बिजनेस करने वाले बहुत मिलेंगे, जिसमें से हो सकता है आपको तुरंत लोन ना मिलता हो, लेकिन आपके जान पहचान में कोई ऐसा होगा प्राइवेट सेक्टर वाला जिसको बैंक वाले बहुत बढ़िया से बुलाते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं और उनका लोन भी अप्रूव करते हैं। आखिर ऐसा क्या होता है, अगर ये जानना है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा पूरे सवाल के साथ। मैं कोशिश करूंगा कि 100% वो चीज वीडियो के फॉर्मेट में लाऊं और आपको बताऊं। लेकिन एक बात मुझे बताइएगा, अभी तक कभी कोई ऐसा केस हुआ है आपके साथ, घटना हुआ है जो आप लोन लेने गए हैं और बैंक मैनेजर जो है बदतमीजी किया हो और लोन भी अप्रूव ना किया हो? अगर है वो भी कमेंट में मेंशन करिएगा।